नमस्कार, साहित्यिकी कार्यक्रम में आपका स्वागत है। इस कार्यक्रम में आज हमारी चर्चा का विषय है साहित्य में हिमालय के स्वर, संदर्भ Mahaveer Ranwalta। और इस चर्चा में भाग लेने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं स्वयं Mahaveer Ranwalta जी और उनके साथ दूसरे हमारे मेहमान हैं प्रदीप रावत Ranwalta जी।
नमस्कार।
चर्चा की शुरुआत करते हुए पहले मैं Mahaveer Ranwalta जी आपके पास आ रहा हूँ और आपसे मेरा पहला सवाल ये कि आपने लिखना कब शुरू किया और वो कौन सी परिस्थितियाँ थी, कौन से प्रणोदन थे जिन्होंने आपको लिखने के लिए विवश किया, इस पर थोड़ा बताइए।
जी। अस्सी के दशक में उत्तरकाशी में जब मैं राजकीय कीर्ति इंटर कॉलेज में अध्ययनरत था, उस दौरान उत्तरकाशी में कविता का बहुत अच्छा वातावरण था।
जी। जी।
वहाँ समय समय पर कवि सम्मेलन होते थे और उन सम्मेलनों में राष्ट्रीय स्तर के कवि शिरकत करते थे।
जी।
उन्हीं कवियों को सुनते हुए आ, कुछ कुछ समझते हुए आ, मेरा सबसे पहले कविता की ओर ही रुझान हुआ और उसी अस्सी के दशक से आ, मैंने कविताओं से अपने लेखन की शुरुआत की।
हम्म। जी। जी।
और थोड़ा स्मृति के तौर पर देखूँ तो मेरी पहली कविता मार्च उन्नीस सौ तिरासी में ही उत्तरांचल में बेरोजगार शीर्षक से प्रकाशित हुई थी।
अच्छा।
जी।
और इसी से जुड़ा हुआ मेरा सवाल था कि हर लेखक की, हर कवि की कुछ ऐसी परिस्थितियाँ होती हैं, एक तो शौकिया लेखन हुआ, पर वो पहाड़ों में खासकर हिमालयी हिस्सों में हम देखते हैं कि जो भी लेखक यहाँ से उभरे उनका प्रणोदन कुछ ऐसी परिस्थितियाँ बनी, वो चाहे प्रकृति रही हो, चाहे उस प्रकृति के बीच के जो संतरास हैं वो रहे हों, कुछ ना कुछ ऐसी प्रेरणाएँ रही हैं जिनसे उस उन्होंने लिखना शुरू किया।
जी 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 जी।
मैं जानना चाह रहा था कि क्या आपके मामले में भी ऐसा था कि पहले ये विचार कहाँ से आया कि कुछ लिखना चाहिए, चाहे वो उन्नीस सौ तिरासी रहा हो या उन्नीस सौ अस्सी क्यों ना रहा हो?
संयोगात मेरे साथ जब सत्तर के दशक के उत्तरार्ध में मैं पहली बार उत्तरकाशी आया तो लीलादा जगूड़ी जी मेरे शिक्षक रहे, वहीं पर डॉक्टर जग्गू नौटियाल जी रहे।
जी। जी।
तो आ, उनके बारे में सुनता था मैं कि वो कविताएँ रचते थे, लेकिन कविता किस तरह की, कविता की समझ ऐसी कोई बात मेरे पास नहीं थी। उसके बाद जब मैंने जैसे पूर्व में बता चुका हूँ कि कविताएँ लिखनी शुरू की तो कविता और उसी दौरान बाल साहित्य की पत्रिका आती थी पराग, कन्हैया लाल नंदन जी संपादक थे।
जी। हम्म। जी।
तो मैंने पराग को नियमित पढ़ना शुरू किया और उससे मुझे लगा कि मैं बाल कहानियाँ लिख सकता हूँ।
जी।
मैंने बाल कहानियाँ लिखी और बाल कहानियों के साथ ही वो जो कविताएँ लिख रहा था उन कविताओं को संकलित किया और उन उनको संकलित करने के बाद जब मैंने प्रकाशन का मन बना लिया और वो पांडुलिपि लेकर के मैं पर्यावरणविद सुंदरलाल बहुगुणा जी के पास गया, उस पर दो शब्द उनके लिखवाने के लिए।
जी। जी। जी।
उनके कवि पुत्र राजीव नयन बहुगुणा जी उन दिनों उत्तरकाशी में गज़ल के एक अच्छे हस्ताक्षर के रूप में अपनी पहचान बना रहे थे और डॉक्टर नागेंद्र जगूड़ी जी उनकी उनसे भी मैंने आग्रह किया, उन्होंने लिखा।
जी।
तो इस पांडुलिपि को लेके मैं प्रोफेसर गोविंद शर्मा जी थे, उनके पास गया और मैंने जानना चाहा कि इसका प्रकाशन मैं कर रहा हूँ, आपकी क्या इस पर राय है और क्या इस पर दो शब्द आपके भी हों। तो उन्होंने मुझे एक बात कही, उनका देखिए आज जिस तरह आप ये कहानियाँ लिख रहे हैं और हिंदी में इससे बेहतर लेखन हो रहा है और आप इस तरह अगर लिखते रहे तो मुझे नहीं लगता कि आपकी कोई पहचान बनाएगी, आप गुम हो जाएंगे।
जी।
और आप तो रवाई जैसे सांस्कृतिक संपन्न क्षेत्र से संबंध रखते हैं, तो ऐसा नहीं हो सकता कि आप रवाई क्षेत्र के को ही आधार मान करके उसकी संस्कृति को का थोड़ा आत्मसात करके उस पर लिखें।
हम्म। जी। हम्म।
तो यहीं से मुझे वास्तव में लगा कि वो उनका सुझाव सही था और मेरे भीतर एक ललक तो थी।
जी।
मैं हमेशा से कहता हूँ कि जो मैं लेखन में आया, लेखन और अभिनय में मुझे कोई आकर्षण ही, तो उस आकर्षण के चलते मुझे लगा जब मेरे क्षेत्र में इतनी संपन्नता है, उस संपन्नता को अपनी कलम के माध्यम से मैं लोगों के समक्ष रख सकता हूँ। बस यही परिस्थितियाँ थी कि मुझे अपने क्षेत्र को, अपने समाज को, अपने संस्कृति को लोगों के समक्ष रखना था और इसलिए मैंने विधिवत लिखना शुरू किया।
जी, वो आपने कहा कि वो जो रवाई क्षेत्र है, वहाँ की जो संस्कृति है, जो समाज है और उस समाज के जो संतरास हैं, पर्वतों में अमूमन अगर बहुत सुंदर और बहुत आकर्षक कुछ दिखने दिखता है तो उसके पीछे एक बहुत बड़े कष्टों का एक बड़ा अंबार भी होता है।
जी। जी।
प्रदीप रावत जी, आप भी अपने नाम के साथ Ranwalta लगाते हैं और जैसे मैं एक बार जी जी विद्यासागर नौटियाल कहते थे कि भरदार पट्टी है एक टिहरी में, तो भरदार पट्टी का हर आदमी अपने नाम के साथ भरदारी लगाने में बड़ा गौरव महसूस करता है और अगर वो भरदारी है तो बाकी उसके जो जो भी जाति और दूसरे टाइटल होते हैं वो सब बेमानी हो जाते हैं।
जी। हमारी पीढ़ी को आगे हाँ जी। जी हाँ।
इसी तरीके से मैं देख रहा हूँ कि आप Mahaveer Ranwalta हैं, आप प्रदीप रावत Ranwalta हैं। ये जो रावत जी आपके पास इस सवाल के साथ कि ये जो रवाई घाटी है, ये किस तरह की घाटी है, इसका जो भौगोलिक विन्यास है वो क्या है, थोड़ा उस पर और फिर सांस्कृतिक पक्ष पर मैं बाद में बात करूंगा।
जहाँ तक रवाई घाटी की बात है, केवल उसको घाटी नहीं कहेंगे, रवाई एक बहुत बड़ा विस्तृत क्षेत्र है।
जी।
और रवाई कोई एक पर्टिकुलर ब्लॉक नहीं है या ऐसा नहीं है। रवाई, पुरोला, मोरी और वो अपना नौगांव जो ब्लॉक है, इन तीन ब्लॉकों को मिलकर के एक रवाई रवाई बनता है।
जी। जी।
और रवाई क्षेत्र हमारा जो मेन है, हमारी आर्थिकी जो है वो कृषि, खेती, किसानी और हमारी संस्कृति, ये हमारी पहचान है।
जी। जी।
जो लोक है, लोक ही रवाई की पहचान है।
हम्म। जी।
और जहाँ तक आप कहते हैं एक गौरव गौरव जो होता है, महसूस होता है, तो Ranwalta सब कोई ऐसा नहीं आया कि वो एकदम से कोई आ गया होगा।
जी। जी। हम्म हम्म।
आज Mahaveer Ranwalta जी हैं, एक बहुत बड़े हस्ताक्षर हैं हमारे रवाई घाटी के।
हम्म। हम्म।
तो इनसे पहले जोध सिंह Ranwalta जी थे, बहुत बड़े समाज सेवक रहे, उन्होंने बहुत बड़े बड़े आंदोलन किए। आज रवाई में जो विकास कार्य जो हम देखते हैं, चाहे वो छोटे से एक डाइट हो वहाँ पे, या डिग्री कॉलेज हो वहाँ पे, या आईटीआई पहली बार वहाँ कोई खुला हो, तो वो सब एक संघर्ष से आया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसी संघर्ष से निकला है Ranwalta, जो एक पूरी रवाई जो वैली है हमारी, उसी संघर्ष से Ranwalta निकला है।
हम्म। जी। क्या बात है,
तो Ranwalta कोई आसानी से ऐसे नहीं बने, ऐसे आसानी से हर कोई Ranwalta नहीं बन सकता।
क्या बात है, बहुत बड़ी बात। जी जी।
तो हम तो अभी शुरुआत कर रहे हैं और ये ऐसे हस्ताक्षर हमारे साथ हैं जो उस नाम को अब फलीभूत कर रहे हैं, जैसे जोध सिंह Ranwalta जी ने कहा था।
हम्म। जी।
तो ये इस तरह से आगे चलता रहेगा। और ये रवाई का और संस्कृति की जहाँ तक बात है, तो अगर UTTARAKHAND में संस्कृति के हिसाब से अगर सर्वोपरि मैं किसी को समझता हूँ, तो मेरे हिसाब से रवाई, जौनसार और पिथौरागढ़ वाला जो इंटीरियर जो एरिया है, संस्कृति वहाँ अभी जिंदा है।
हम्म। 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 हम्म।
जब हम आधुनिक दौर में जा रहे हैं तो बहुत संस्कृति हम भूलते अपनी चले जा रहे हैं, हमारे लोकगीत भूल गए सब।
जी जी। जी।
तो हमारे रवाई में ये सब चीज़ आज जिंदा है।
हम्म। हम्म।
संस्कृति से जुड़ी एक और बात है पलायन, खेती किसानी, पलायन को इसी ने हमारे यहाँ रोका है।
हम्म। हम्म।
तो रवाई की एक पहचान ये भी है कि हमारे यहाँ पलायन की दर बहुत कम है।
हम्म। हम्म।
जहाँ पूरे UTTARAKHAND में पलायन की दर बढ़ी है, हमारे उत्तरकाशी जनपद में खासकर रवाई में पलायन की दर घटी है।
हम्म। क्या बात है, बहुत बड़ी बात है।
तो तो इसके पीछे मेन कारण है हमारी संस्कृति, हमारे खेत खलिहान और हमारी जो संस्कृति पूरी एक रवाई घाटी की है।
ये
तो मेन चीज़ वही है हमारे पास।
ये ये बहुत ही सुखद आंकड़ा है कि पूरे UTTARAKHAND में जहाँ पलायन लगातार बढ़ रहा है और वो निगेटिव है, तो जैसे आप कह रहे हैं, प्रदीप रावत जी कह रहे हैं कि वहाँ पर वो पॉजिटिव है और कम से कम पॉजिटिव बहुत ज़्यादा ना हो तो अपनी जगह तो बना हुआ है।
कम, बहुत कम पलायन है।
बड़ी बात यह है कि कोई घर ऐसा नहीं मिलेगा जहां आपको बिजली ना दिखाई दे, रोशनी ना दिखाई दे, कम से कम इतना ये सुखद है।
ताला, क्या बात है, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा।
तो इसके पीछे कहीं ना कहीं मेन जो कारण है वो हमारी संस्कृति, हमारे लोक माटी। Mahaveer Ranwalta जी ने भी रवाल्टी को आज जो पहचान दिलाई है वो Mahaveer Ranwalta जी ने शुरू किया, इनसे पहले किसी ने नहीं लिखा।
हम्म। हम्म।
उन्नीस सौ पचानवे में पहली बार इन्होंने रवाल्टी एक कविता लिखी थी जन लहर में, दरवालू शीर्षक नाम से।
हम्म।
तो वहाँ से रवाल्टी का शुरुआत हुई।
हम्म, दरवालो, हाँ।
वो छोटे मोटे ढंग से लिखते रहते थे, लेकिन जो प्रकाशन की जो शुरुआत हुई वो दरवालू कविता से शुरू हुई।
हम्म। उसी आपने रवाई क्षेत्र की भौगोलिक और सांस्कृतिक परिदृश्य को हमारे सामने रखा। Mahaveer Ranwalta जी के बारे में मैं आपको बताऊं, Ranwalta जी मैं आपसे शेयर करूं कि किसी ज़माने में बहुत पहले विद्यासागर नौटियाल ने मुझसे कहा था, तब मेरे मेरा आपसे प्रत्यक्ष संपर्क नहीं था कि जब मैंने उनसे ऐसे ही अनौपचारिक बातचीत में पूछा कि आजकल जो लोग लिख रहे हैं उनमें से कौन लोग हैं और कोई ख़ास नाम जो आप लेना चाहेंगे, तो मुझे बहुत अच्छा लगा ये जानकर कि उन्होंने Mahaveer Ranwalta नाम लिया।
जी।
ये मुझे लगता है नब्बे के दशक की बात है। और जब उन्होंने Mahaveer Ranwalta नाम लिया तो आपकी एक दो कहानियाँ बेशक मैंने पढ़ी थी, लेकिन तब मुझे लगा कि इस शख्स से ज़रूर मिलना चाहिए जिसका नाम इतना मैंने इतने स्थापित, क्योंकि सागर जी उन जमा उस समय
स्थापित है।
स्थापित थे।
स्थापित तो थे ही, और उस समय वो केवल लिख और पढ़ रहे थे, बाकी राजनीतिक और सामाजिक क्रियाकलापों से दूर थे।
जी। जी।
मैं आपके पास इस सवाल के साथ आ रहा हूँ कि ये जो आंचलिक साहित्य, हिंदी साहित्य की जो धारा है, उसमें एक आंचलिक साहित्य जिसको कहते हैं कि फणीश्वर नाथ रेणु ने शुरू किया, और हमारे सुभाष पंत जी का तो यहाँ तक दावा है कि रेणु जी ने बेशक शुरू किया हो, लेकिन रेणु जी से पहले बहुत स्तरीय आंचलिक साहित्य हमारे यहाँ शैलेश मटियानी ने शुरू कर लिया था, और शैलेश मटियानी ने बहुत सारी आंचलिक कहानियाँ रेणु जी से पहले लिखकर छोड़ दी थी।
बिल्कुल सर। जी।
मैं आपसे ये जानना चाह रहा था कि हिंदी का की वो जो मुख्य धारा है साहित्य की, खासकर कथा साहित्य की, और ये जो आंचलिक साहित्य की धारा है, इन दोनों में आप क्या कोई भेद पाते हैं या दोनों एक ही से हैं?
जी। जी।
इस पर आपकी टिप्पणी।
जी। आंचलिक का अभिप्राय सीधे अंचल विशेष को लेकर के जो रचा गया साहित्य उसको आंचलिक कहा गया।
जी। जी।
और उसके साथ साथ अंचल में ग्रामांचल है।
जी।
अब तो ये भी हुआ कि ग्रामीण जीवन की कहानियाँ या ग्राम्य कथा या ग्राम्य कथाकार, ये जो शब्द प्रचलन में आ रहे हैं।
हम्म। जी। हम्म।
लेकिन रेणु के साथ साथ देखिए आप, चाहे उनका मैलांचल अपने आप में एक मतलब क्रांतिदायक रचना थी वो।
हम्म। हाँ, मैलाच।
उसके बाद फिर मैलांचल के बाद फिर तीसरी कसम मारे गए गुलफाम उर्फ तीसरी कसम।
हम्म।
उसके बाद उनके आगे नागार्जुन जी ने बलचनमा जैसी उपन्यास रचे और इधर आते हैं तो शैलेश मटियानी जी ने।
हम्म। हम्म।
तो ये जो हिंदी की मुख्य धारा है, इसमें जो आंचलिक साहित्य है, तो आंचलिक साहित्य का ये जो सरोकार है उसको हिंदी कथा साहित्य को समृद्ध किया है।
हम्म।
और बात करते हैं विभाजन या उसकी नामित करने वाली बात है कि अगर हम अंचल में रह कर के सृजन कर रहे हैं तो बहुत सारे लोग हमारे यहाँ आंचलिक साहित्यकार आ जाएंगे।
हम्म। हम्म।
जैसे क्षितिज शर्मा जी हैं, इस तरह के लोग।
जी। जी।
स्वयं आपकी कहानियों में देखिए आपका अंचल विशेष है।
हम्म।
और विद्यासागर नौटियाल जी स्वयं कहते थे, वो बार बार कहते थे कि अपनी रचनाओं में मैं टिहरी से बाहर नहीं गया।
हम्म।
तो कहने का मतलब यह है कि वो अब आप उसको किस रूप में क्या नामित करते हैं या कौन सी वो वो साहित्य को किस आ, कैसे दर्जे में रखते हैं, क्या उसका वर्गीकरण करते हैं, ये अलग आलोचकों और उसकी बात है, जो साहित्य के पाठकों की बात है वो।
हाँ जी। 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 इस पर इस पर इस पर बड़ा टेक्निकल सा सवाल मैं उसको लेकर फिर आपके पास आता हूँ।
जी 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 हाँ जी हाँ जी।
इससे पहले क्योंकि हमारे यहाँ जब आंचलिक साहित्य की हम चर्चा करते हैं तो हिंदी की जो प्रतिष्ठित पत्रिकाएँ हैं, यहाँ तक कि जो संग्रह और तमाम जगह जो विमर्श भी हम सुन रहे हैं, उसमें आंचलिक साहित्य की अभी भी एक ठीक ठाक धमक है।
जी जी जी।
गाँवों से बहुत सुंदर कहानियाँ आ रही हैं और हमारे हिमालयन लोग से और बाकी भी आदिवासी समाज से बहुत सारी कहानियाँ, कविताएँ, यहाँ तक कि नाटक आ रहे हैं।
जी जी।
लेकिन अमूमन ये एक आरोप भी है Mahaveer Ranwalta जी कि कुछ लोग कहते हैं कि लोग शहरों में, महानगरों में बैठकर और अपनी सुविधा की परिधि में रहकर साहित्य को लिख रहे हैं, वो साहित्य उन लोगों के बारे में है।
जी जी। जी।
इस तरह की ये ये झगड़ा लगातार निरंतर निरंतर, और आप इससे बहुत अच्छी तरह विज्ञ हैं। आपके पास रावत जी, मैं इस सवाल के साथ आ रहा हूँ कि Mahaveer Ranwalta जी को आपने बहुत करीब से देखा है, क्योंकि उसी अंचल के आप भी रहने वाले हैं और आप उनके संघर्षों में लगातार सहभागी भी रहे हैं। आपको क्या लगता है कि वहाँ पर पहाड़ों में, दूरस्थ दुर्गम पहाड़ों में रहकर लिखने की के क्या संकट हैं, और यहाँ पर जो शहरों में, महानगरों में, यहाँ तक कि सुविधाजनक कस्बों में जो लोग लिख रहे हैं, उनका, उनके लिखने में क्या सुविधाएं हैं? क्या आपको लगता है कुछ अंतर है?
देखो, जहाँ तक लिखने की बात है, आप जहाँ भी रहते हैं, अगर आप अपने लोग से जुड़े हुए हैं और अपने लोग के बारे में लिखें तो वो अगर दिल्ली या बॉम्बे या विदेश में भी है और वहाँ बैठ करके अपने लोग के बारे में लिख रहा है तो उसको लिखना चाहिए और मैं उसको समर्थन करता हूँ उसका।
जी। जी। हम्म। हम्म।
उनको लिखना चाहिए, कम से कम अपने लोग के बारे में तो सोच रहा है। जो लोग इस तरह की आलोचना करते हैं कि दिल्ली में या देहरादून में बैठ करके अपने अंचल के बारे में लिख रहे हैं, तो मैं उन लोगों का आलोचक हूँ पूरी तरह से कि आप कैसे किसी को कह सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो अपनी लोग से तो जुड़ा हुआ है, अगर वो वहाँ दिल्ली गया है तो उसकी कोई मजबूरी रही होगी, वो रोज़गार के लिए वहाँ गया है, लेकिन अपने उसे अपने लोग का पता है, उसे अपनी संस्कृति पता है, वो अप, उसे जिंदा रखने की वो कोशिश अगर वहाँ से कर रहा है तो इसमें कोई बुराई नहीं है।
हम्म। बहुत अच्छा। बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म। और उसने जिंदा रखा है, उसको जिंदा। हम्म। हम्म।
और जहाँ तक कठिनाई की बात है तो आजकल कठिनाइयाँ बहुत कम हो गई और दूरियाँ भी बहुत कम हो गई हैं।
हम्म। हम्म।
लिखने का संकट गांव में भी नहीं है।
हम्म।
ज़माना ऐसा चल निकला है कि मोबाइल से ही लोग लिख दे रहे हैं और उसको सेव कर ले रहे हैं, तो लिखने के संकट अब उतने हैं नहीं।
जी। हम्म।
बशर्ते बात यह है कि रचनाशीलता जिसके अंदर है वो कहीं पर भी बैठ के अगर लिख रहा है तो उसको लिखना चाहिए।
हम्म। हम्म।
लेकिन उसके साथ एक चीज़ ये ध्यान रखना चाहिए कि कई चीज़ लोग लिखने में बहुत जल्दबाजी कर देते हैं और जल्दबाजी में वो अपनी लोक और अपनी संस्कृति से गलती से ऐसी चीज़ें कुछ कर बैठते हैं जो उसको गलत दिशा में ले जाता है।
हम्म। हम्म।
तो थोड़ा सा संजीदगी से लिखने की ज़रूरत है।
हम्म, ये है। ये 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 जो आपने ये बड़ा ज्वलंत सवाल है जो आपने बहुत बहुत ज्वलंत सवाल आपने उठाया है।
संजीदगी से लिखने की ज़रूरत है।
और मैं भी Ranwalta जी के पास इसी सवाल के साथ जाने वाला था जिसकी शुरुआत आपने कर दी है कि Ranwalta जी, जब हम लोक पर लिखते हैं, अंचल पर लिखते हैं, ये एक बात का विमर्श है कि भाई जैसे स्त्री विमर्श चला, दलित विमर्श चला, वैसी एक अंचल विमर्श क्यों नहीं चला?
जी जी। हम्म। हाँ, दलित जी जी। जी।
ये एक बड़ा संकट है, जबकि आंचलिक अंचल, आंचलिक साहित्य में इतनी भरमार में साहित्य आपका उपलब्ध है और लगातार लिखा जा रहा है।
हम्म। जी। जी।
लेकिन इस सवाल से पहले मैं आपसे ये जानना चाह रहा था कि जिस तरफ अभी प्रदीप रावत जी ने संकेत किया है कि लोक पर जब आप लिखते हैं, वहाँ की आस्थाएँ हैं, वहाँ के विश्वास हैं, हो सकता है आपके लिए वो, वो एक तरह से उनके, उनके जो रिचुअल्स हैं वो आपके लिए हंसी का विषय हो, लेकिन उनकी तो उनमें गहरी आस्था है। इन पे जब लिखा जाता है तो कई बार चीज़ें विवादास्पद हो जाती हैं। और हमने देखा है पिछले कई सालों में कि कुछ रचनाएं आई हैं जो लिखी तो बहुत स्थापित लोगों ने हैं, किसी अंचल विशेष पे लिखी हैं, और उनको लेकर इसलिए विवाद आ गया कि बाद में पता चला कि वो जो लिखने वाले थे वो उनको उन चीज़ों की वो, वो गहन जानकारी थी भी नहीं कि चीज़ों को कैसे प्रस्तुत किया जाना है।
जी।
तो क्या ये संकट है कि अंचल पे लिखते हुए आपको उसमें, उसमें डूबा होना चाहिए, और क्या जो बाहर से जो लोग लिखते हैं किसी अंचल पर उनके साथ ये खतरे ज़्यादा होते हैं?
जी, एक इससे जुड़ी हुई ये, ये बात होती है कि एक सबसे पहले हमें ये समझना होगा रचना और रचनाकार।
हम्म।
एक रचना का सृजन आपके सामने चुनौती है और रचनाकार, रचनाकार होना भी अपने आप में एक चुनौती है।
हम्म। हम्म।
अब रचनाकार किसी रचना को प्रस्तुत कर रहा है तो उसको तो बहुत सारी संभावनाओं से गुजरना पड़ेगा और बहुत सारे सतर्कता से गुजरना पड़ेगा।
हम्म। जी। जी।
माना ठीक है हम किसी क्षेत्र विशेष को लेकर लिख रहे हैं, किसी अंचल को या लोक का कहीं का लोक साहित्य लिख रहे हैं, तो उसके लिए हमें एक तो उससे लगाव, जुड़ाव और अनुभूति होनी चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप सुनी सुनाई बातों पर आ, मैं स्वयं जब पढ़ता हूँ तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी गुजरती हैं कि जिन पे अविश्वसनीय होती हैं वो, उन पे कोई विश्वास नहीं।
हम्म।
उन्होंने सुनी बात कि ये इस क्षेत्र में ये चीज़ है, उसमें ये चीज़ है, और उसको अगर आप उसी रूप में प्रस्तुत करें सुनी सुनाई बात को तो वो बहुत कष्टदायक है, खासकर अच्छे जो जागरूक लोग हैं और उससे ऊपर जो उस क्षेत्र से संबंध रखते हैं, जो उस क्षेत्र से जागरूक हैं।
हम्म। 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 हम्म।
और मैं स्वयं मानता हूँ कि जो हमारा लोक है, लोक बहुत समृद्ध है और लोक चाहे आपकी लोक आस्थाएं हैं या लोक आस्थाओं से जो लोक साहित्य है बहुत समृद्ध है, लेकिन आवश्यकता और इस उस आवश्यकता और आवश्यकता के साथ उस संभावना को हम इस रूप में बढ़ा सकते हैं कि हम उनकी जड़ों तक पहुँचे।
हम्म। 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 जी। जी जी।
मैं रवाई क्षेत्र से संबंध रखता हूँ, तो मैंने कोशिश की है, माना अकेले ही एक लोक गाथा के लिए मैं बरसों बरसों घूमता रहा, बरसों संकलन करता रहा और बरसों कई लोगों से संपर्क करता रहा, तब कहीं वो चीज़ सही रूप में सामने आ सकी।
हम्म। जी आप आपके ही सवाल से सवाल निकालते हुए मैं प्रदीप रावत जी के पास जा रहा हूँ कि आपने Mahaveer Ranwalta जी को लिखते हुए देखा है, पढ़ते हुए देखा है, उनके संघर्षों को बहुत करीब से आत्मसात किया है।
जी जी। जी जी हाँ।
आपको उनके साहित्य को पढ़ते हुए, ये अलग बात है कि Mahaveer Ranwalta का बहुत सारा साहित्य मैंने खुद भी पढ़ा है और ये ठीक है कि उसमें ज़्यादातर रवाई ही है, लेकिन बहुत सारा ऐसा साहित्य भी है कि जिसमें वो संकेत संकेत वहाँ से लिया गया, लेकिन वो बड़ा एक तरह से ग्लोबल साहित्य, जैसे खासकर आपका बाल साहित्य जो है, तो आपके बाल साहित्य में ठीक है वो वो बच्चे रवाई के हो सकते हैं, वो घर रवाई के हो सकते हैं, वो परिवेश रवाई का हो सकता है, लेकिन उससे जो कथ्य निकल के आ रहा है वो तो ग्लोबल है, वो पूरे पूरे विश्व का है।
पर्वतीय अंचल कह सकते हैं आप। जी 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 पूरे जी जी पूरे जी जी।
और वो यहाँ के बच्चे के साथ है तो जर्मनी के बच्चे के साथ भी है, इंग्लैंड के बच्चे के साथ भी है, सभी बच्चों और हमारे अफ्रीका के बच्चों के साथ भी है। लेकिन आप उनके साहित्य को जब पढ़ते हैं तो आपको क्या लगता है कि Mahaveer Ranwalta के साहित्य में जो रवाई आती है, रवाई घाटी आती है, क्या वो अपने परिपूर्ण रूप में आती है या उसमें कहीं काल्पनिकता का पुट है, या कहीं आपको ये लगता है कि जितना रवाई में है मौजूद उतना अभी Mahaveer Ranwalta नहीं ला पाए हैं? ये आप बिल्कुल बेफिक्र होके कहिए <laughs> बिना ये देखे हुए कि Mahaveer Ranwalta हमारे सामने बैठे हुए हैं।
नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल। <laughs> ऐसे मैं सबसे बड़ी बात यह है कि मैंने बहुत ज़्यादा तो नहीं पढ़ा Mahaveer Ranwalta जी को।
हम्म।
हाँ, उनसे मिलता रहता हूँ, उनसे बात करता हूँ, और जितना मैंने पढ़ा है, मैं जब भी उनकी कोई किताब पढ़ता हूँ या उनकी जब भी कोई रचना पढ़ता हूँ, मैं अपने आप को गांव में पाता हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो रचनाएं, वो किताबें मुझे गांव लेकर के जाती हैं।
हम्म।
मेरी मुझे वो संस्कृति याद दिलाती हैं जो हम बचपन में देखते थे या बहुत सारी चीज़ें सुनते थे। आज हमारे यहाँ झोड़े, छांछरे, छोड़े ये सब गायब हो गए।
हम्म।
तो जब आप Mahaveer Ranwalta जी को पढ़ेंगे, खासकर गैणी जना हमारा सुइना, गैणी जना हमारा सुइना कविता संग्रह जो आया, अगर आप उसको पढ़ेंगे उसमें हिंदी का भी अनुवाद है, हिंदी में भी अनुवाद है।
हम्म। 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 जी।
अगर आप उसको गहराई से पढ़ते हैं, जो भी कोई पढ़ता है, तो आप अपने आप को गांव में पाओगे।
हम्म। हम्म।
समझ में नहीं आता है, अगर आपको वो लैंग्वेज समझ में नहीं आते, अगर आप उसको गहराई से पढ़ेंगे आपको समझ जाएगा, आपको एहसास होगा कि इसमें गांव की बात है, इसमें पहाड़ की बात है, इसमें उस अंचल की बात है जिसको हम छोड़ रहे हैं, उन संस्कृतियों की बात है, उन परंपराओं की बात है जो हम अब भूल चुके हैं।
हम्म। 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 जी।
तो उस साहित्य में उस, जहाँ तक ये बात है, आपने कहा कि ग्लोबल नहीं है, या साहित्य तो ग्लोबल ही होता है।
हम्म। हम्म।
गांव मेरा भी गांव है, आपका भी गांव है, या किसी भी दूसरे प्रदेश में चले जाएं वहाँ भी गांव है।
हम्म।
वो गांव की संस्कृति अपनी, तो लोग उसको उस हिसाब से देखते हैं जो पढ़ने वाला, जो साहित्य को पढ़ते हैं।
हम्म।
मैं उनकी बात नहीं करता जो केवल आलोचना करते हैं, मैं उनकी बात करता हूँ जो साहित्य पढ़ते हैं, उसको समझते हैं और उसको आत्मसात करते हैं।
हम्म। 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 जी।
तो उन लोगों के लिए वो सीमित नहीं है, उन, उनके लिए वो ग्लोबल है।
जी, जी।
और जहाँ तक ये बात है कि Mahaveer Ranwalta जी के साहित्य में आपको पूरा रवाई दिखता है कि नहीं दिखता है, तो उसमें पूरा रवाई समाया हुआ है, पूरा रवाई
हम्म। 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 चलिए।
पूरा रवाई उसमें समाहित है।
चलिए आपने आपने
रवाई क्या पहाड़
पूरा पहाड़, पूरा रवाई रवाई से मतलब यह है कि पूरा पहाड़ है।
मुझे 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 आप आपकी बातचीत से मुझे लगता है कि काश हमारे सभी आलोचक इतने उदार होते जितने क्योंकि हमारे यहाँ आलोचना की बड़ी परंपरा है।
नहीं, आलोचना ज़रूरी है, आलोचना बहुत ज़रूरी है,
और मैं तो चाहता हूँ और ये ये अमूमन होता भी है कि जो जितने बड़े स्तर का लेखक है हमारे बीच उसकी उतनी ज़्यादा उसको उसके यहाँ तो ढूंढा जाना चाहिए।
आलोचना होनी भी चाहिए।
जी मैं मैं जब Mahaveer Ranwalta को पढ़ता हूँ तो एक बार नहीं कई बार पढ़ता हूँ ये देखने के लिए कि कहाँ इनसे चूक हुई है जहाँ पर कि मैं Ranwalta जी को टोक सकूँ कि भाई साहब यहाँ पर ये दर्ज होना बाकी रह गया। Mahaveer Ranwalta जी फिर आपके पास इस सवाल के साथ कि आप कई विधाओं में लिखते रहे हैं साहित्य में ये कहानी कहानी में
जी। साहित्य की कई विधाओं में है।
साहित्य नाटक,
कविता नाटक आपने लिखे फिर उसमें भी कहीं आप बाल साहित्य में लिखते हैं कहीं बल्कि आपकी कुछ कहानियाँ तो मैंने ऐसी देखी हैं जिनका थोड़ा छिपअप मुझे बाल साहित्य बाल कहानी में लिखता है
बाल नाटक है उसमें।
जी जी जी।
मिलता है और वही कहानी फिर बड़े स्तर पर प्रौढ़ों के लिए आ जाती है।
जी जी हाँ जी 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 हाँ है।
वो कौन सी परिस्थितियाँ होती हैं कि कभी एक एक बात को कहने के लिए आपको बच्चों की कहानी चुननी पड़ती है किसी बात को कहने के लिए नाटक चुनना पड़ता है कैसे करते हैं आप ये डिसाइड कि ये जो बात है ये जो पक्ष है इसको किस विधा के माध्यम से प्रस्तुत किया जाना चाहिए?
जी जी। मुझे लगता है कि जैसे जो रचना है वो रचना अपना प्रभाव पाठकों पर अपने अपने ढंग से डालती है।
हम्म।
एक अच्छी कविता है तो कविता को समझने या कविता के प्रति रुचि रखने वाले व्यक्ति के लिए वो।
जी।
लेकिन जहाँ तक मेरी रचना धर्मिता का प्रश्न है, मुझे ये लगता है कि इसको मैं बच्चों के माध्यम से
हम्म। हम्म।
आसानी से पहुंचा सकता हूँ। तो मुझे तय है कि बाल कहानी ही रचनी है।
हम्म।
अच्छा, ये भी मैंने प्रयोग किया कि एक बड़ी कहानी को बच्चों तक पहुंचाना है तो मैंने उसका बाकायदा नाट्य रूपांतरण करके वो भी बच्चों के लिए बाल नाटक के रूप में उसको प्रस्तुत किया।
हम्म। जी। जी।
तीसरी बात है, चूंकि मैं स्वयं ही रंगकर्म से जुड़ा रहा हूँ, बहुत सारी मुझे लगा कि अगर इस रचना पर एक नाटक ही रचा जाए तो ये बहुत ही अनूठे अंदाज में सामने आएगी।
जी। हम्म। जी।
और यहाँ तक कि मैंने जो रवाई क्षेत्र की लोक कथाएँ थी, मुझे लगा कि लोक कथाएँ ठीक है, मैंने लोक कथाओं को संकलित किया और अच्छे अच्छी खासी लोकप्रिय भी वो रही पाठकों के बीच।
हम्म। हम्म।
लेकिन फिर मुझे लगा कि इन लोक कथाओं पर बाल नाटक हो सकते हैं।
जी जी। जी।
मैंने उसको बाल नाटक रूप में और ये देखा मैंने कि बच्चे उसको बहुत ही रुचि से आत्मसात कर रहे हैं।
हम्म। जी।
और उसी लोक कथा पर मुझे संभावनाएं दिखी तो मैंने पूर्णकालिक नाटक रच डाला और वहाँ पर मुझे मेरे साथ उस संतुष्टि का भाव हुआ।
हम्म। जी।
मुझे लगा कि मैं इस जो इस रचना को हूँ पूरे शिद्दत के साथ अपने पाठकों तक पहुंचाने में सफल रहा हूँ।
हम्म।
तो ऐसी एक उपन्यास है जहाँ मुझे लगता है बहुत बड़े उपकथाओं के साथ या बहुत बड़े कलेवर के साथ लिखना है, तो मैंने उपन्यास रचा।
जी।
मुझे लगा कि ये कविता के माध्यम से ये बात आ सकती है, तो कविता, यहाँ तक कि आपको बता दूँ, मैंने लघु कथाएँ, लघु कथाओं में भी मेरा सौभाग्य है कि कमलेश भारती जैसे लोगों ने मुझे एक बार वो सुझाव दिया था कि संवेद का युगल जी सुप्रसिद्ध लघु कथाकार रहे हैं, संवेद उनके संपादन में निकल रहा कि संवेद का एक यो लघु कथाकार विशेषांक निकल रहा, आप लघु कथा।
हाँ, लघु कथाएँ। हम्म।
तो मैंने हमेशा से इन चीज़ों को, आप मुझे कहते हैं कि इस विषय पर आप लिख सकते हैं या इस विधा में लिख सकते हैं, एक चुनौती के रूप में लिया। मैंने एक लघु कथा रची अनाम पापी, और उस विशेषांक में, संवेद के उस विशेषांक में थी। उसके बाद विद्युत लघु कथाओं का दौर चला और जो देश भर की प्रतिष्ठित लघु कथाओं की पत्रिकाएं, या आज तो सभी पत्रिकाएं लघु कथा को सम्मानजनक स्थान दे रही हैं, तो सौभाग्य से लघु कथाएं और लघु कथा संकलन त्रिशंकु आपके सामने आया।
हम्म, छापती हैं। जी। तो कुल कुल मिलाकर ये परिस्थितियाँ होती हैं कि वो खुद ही तय करती हैं कि किस विधा में वो अपनी बात, माने लेखक से ज़्यादा वो परिस्थितियाँ डिसाइड करती हैं।
जी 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 हाँ जी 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 किस विधा के माध्यम से हम बेहतर जी जी रख सकते हैं। जी जी हाँ जी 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 निश्चित जी
आपकी बातचीत से मैं तो कम से कम यही समझा।
जी जी
प्रदीप रावत जी, आपके पास इस सवाल के साथ मैं आ रहा हूँ कि अमूमन हमारे, ख़ासकर हमारे हिंदी पट्टी में तो ये बहुत बड़ा संकट है कि हमारे यहाँ लेखक और ख़ासकर साहित्यकार समाज में वो स्थान हासिल कम से कम अपने जीते जी नहीं पा कर पाता जिसका कि वो पात्र होता है। जबकि कई बार हमारे यहीं से जो लोग दूसरी जगहों जाते हैं, कहते हैं कि तमाम यूरोपीय देशों में वहाँ लेखकों के बाकायदा मेमोरियल होते हैं, संग्रहालय होते हैं उनके नाम पर।
जी
हमारे यहाँ भी हिंदी में, बंगाल में और दूसरी जगहों पर इस तरह की परंपराएं हैं।
दूसरी जगहों पर हैं।
हिंदी में ये बड़ा संकट है कि हमारे यहाँ लेखक हमारे बीच होता है, जब तक वो होता है हम उसको पहचान नहीं पाते हैं, उसके बाद ठीक है कुछ विमर्श होते हैं।
जी।
क्योंकि आप रवाई घाटी से आते हैं और Mahaveer Ranwalta को बहुत करीब से लगातार देखते रहे हैं, आपको क्या लगता है कि Mahaveer Ranwalta का रवाई घाटी में क्या स्थान है एक साहित्यकार के रूप में?
एक साहित्यकार के रूप में मैं मैं मेरी समझ से, और अगर रवाई का आप किसी भी व्यक्ति से पूछेंगे तो Mahaveer Ranwalta पहले साहित्यकार हैं रवाई के, जिनको मैं साहित्यकार मानता हूँ।
जी। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
ऐसी छोटी छोटी रचनाएं और एक किताब दो किताब लिख करके बहुत सारे लोग निकल गए, लेकिन अगर Mahaveer Ranwalta की बात की जाए तो वो पहले ऐसे व्यक्ति हैं जिनको रवाई के जो साहित्यकार हैं, रवाई के पहले साहित्यकार Mahaveer Ranwalta है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उनका क्या स्थान हो।
हम्म। क्या बात नहीं, लेकिन माने जनता में भी, समाज में भी।
जनता जन, जनता और समाज में भी अधिक शुरू में हम जब छोटे थे हम भी नहीं जानते थे कि Mahaveer Ranwalta कौन है।
हम्म। जी।
और हमने जब कोशिश किया, मेरे पापा अध्यापक रहे और जहाँ से महावीर Mahaveer Ranwalta जी का जो मूल गांव है वहीं पापा ने पढ़ाना पढ़ाया बच्चों को, वहीं वो स्कूल में थे।
जी।
तो वहाँ से भी एक था कि Mahaveer Ranwalta, पापा से हमने सुना था Mahaveer Ranwalta है वो लिखते हैं। तो बहुत पहले तक हमें भी बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं थी कि क्या है, बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट भी नहीं था साहित्य की तरफ और अपने लोग से भी इतना, जैसे लड़के रहते हैं आमतौर पर, लेकिन जैसे धीरे धीरे जब पढ़ना शुरू किया तो हमने Mahaveer Ranwalta जी को भी खोजना शुरू किया कि Mahaveer Ranwalta आखिर हैं कौन।
जी। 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 जी।
फिर Mahaveer Ranwalta को जब पढ़ना शुरू किया, फिर रवांल्टी को लेकर के उन्होंने जित तमाम रवांल्टी जो हमारी बोली है, आंचलिक जो हमारा आंचल है, हमारी संस्कृति है, लोक है, उसको प्रमोट करने में उन्होंने अपना पूरा जीवन खपा दिया।
जी। जी।
आकाशवाणी से लेकर के हर जगह, हर मंच पर जहाँ भी उनको अवसर मिला उन्होंने रवांल्टी को प्रमोट किया।
जी। सर चलिए, अच्छा अच्छा लगा आपसे ये जानकर कि कम से कम रवाई घाटी में ही सही हमारी हिंदी पट्टी का एक प्रतिष्ठित साहित्यकार उस रूप में पहचाना जा रहा है जिस रूप में कि उसको पहचाना जाना चाहिए। Mahaveer Ranwalta हिंदी में, हिंदी साहित्य में एक बड़ा नाम है और ये बड़ी बात है कि वो रवाई घाटी से लगातार जुड़े हुए हैं और अभी भी रवाई घाटी ही, जैसे वो थॉमस हार्डी का वेसेक्स कहते हैं हम अंग्रेजी साहित्य में, उसी तरह से रवाई घाटी आपका वेसेक्स है।
हिंदी साहित्य में बड़ा।
बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको कि आप लगातार लिखते रहें और लगातार उस रवाई घाटी को नए नए रूप में हिंदी पाठकों के सामने लाते रहें। Mahaveer Ranwalta जी और प्रदीप रावत Ranwalta जी, आप दोनों हमारे बीच आए, आपसे बातचीत करके बहुत सारी चीज़ें निकली हैं, बहुत अच्छा लगा। मुझे उम्मीद है कि दर्शकों को भी अच्छा लगा होगा। ये था Mahaveer Ranwalta के, के साथ हमारी विशेष बातचीत। अगली बार फिर किसी नए विषय के साथ कुछ नए मेहमानों को लेकर आपके बीच आएंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। नमस्कार।